Hello friend, Vinita blog में आपका स्वागत है। आज मैं गाजर पुडिंग की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले गाजर पुडिंग बनाने के लिए यहाँ मैंने चार से पाँच गाजर ले लिया है। इसे छीलकर अच्छे से धो लिया है। अब इसके ऊपर वाले डंठल को भी निकाल दिया है। अब इसे ग्रेटर से कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए, सारे गाजर को ग्रेट कर लिया है। अब चलते हैं अगले प्रोसेस में। यहाँ मैंने पैन गरम कर लिया है। अब इसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ गाजर। इसे एक मिनट के के लिए कुक कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक गिलास दूध, मिक्स कर देंगे। अब इसमें जाएगा दस से पंद्रह काजू, दो से तीन चम्मच रोस्ट किया हुआ मूंगफली, थोड़ी सी किशमिश और दो से तीन इलायची। इसे छीलकर ले लें। अब इसे छः से सात मिनट कुक होने दें। छः से सात मिनट तक ये कुक हो गया है। अब इसे ठंडा होने दें। ठंडा हो गया है। अब इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में डालकर एकदम स्मूथ पेस्ट बना लें। ये मेरा स्मूथ पेस्ट बन चुका है। इसे छन्नी से छान लेंगे ताकि जो भी मोटे रेशे होंगे वो निकल जाए। अब इसमें दो से तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर डालें,
चार से पाँच चम्मच चीनी डालें। चीनी अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे गैस पर रखने से पहले ही मिक्स कर लें ताकि कोई गुठलियाँ न रहे। अब यहाँ दोबारा से पैन गरम कर लें, फ्लेम को लो ही रखें। अब इसमें गाजर पेस्ट को डालें। अब इसे मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए आठ से दस मिनट कुक होने दें। यहाँ मैंने एक पिंच ऑरेंज कलर फूड मिलाया है, इसे मेरी पुडिंग अच्छी दिखेगी। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं।
ये थिक होने लगा है।
ये देखिए मेरा कंसिस्टेंसी इस तरह का होना चाहिए। अब फ्लेम को कर देते हैं बंद। अब इसे एक प्लेट में निकाल देते हैं। आप चाहें तो कोई भी कंटेनर या ट्रे ले सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा कटा हुआ पिस्ता डालें, थोड़ा अब इसमें थोड़ा सा काजू डालेंगे और थोड़ा सा किशमिश। अब इसे सेट होने के लिए दो से तीन घंटा फ्रिज में रख दें। दो से तीन घंटा हो गया है। अब इसे मनचाही शेप में काट सकते हैं। ये देखिए कितना स्मूथ इसका टेक्सचर आया है। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.